जय हिंद, जय भारत दोस्तों। कानपुर में जो है 69 केंद्रों पे आपकी पुलिस परीक्षा कराई जा रही है। कितने केंद्रों पे? 69 केंद्रों पे। तो उस संबंध में जो है मीटिंग आयोजन किया गया था डीसीपी सर के द्वारा और निर्देश दिया गया कि कोशिश आपको यही करना है कि हर बच्चा जो है परीक्षा देने के लिए आ रहा है, तो आपका प्रयास होना चाहिए कि उसकी परीक्षा न छूटे। आपका प्रयास ये तो होना चाहिए परीक्षा न छूटे, लेकिन आप एक स्टूडेंट होने के नाते एक चीज और भी ध्यान रखेंगे, जो चीजें मैं बताने वाला हूँ। क्या क्या बताने वाला हूँ, आपको डॉक्यूमेंट क्या लेके जाना है। जैसे मान लीजिए वहां पे बताया गया सात परसेंट बच्चों ने आधार कार्ड नहीं लगाया है। अगर उसके बाद उन्होंने अपना आधार कार्ड मतलब जनरेट किया है तो वो अपना ई आधार भी ले जा सकते हैं। उसके बाद जिसका आधार कार्ड में नंबर गलत है, आधार कार्ड में मतलब उसने ऑनलाइन एप्लीकेशन के समय आधार का नंबर गलत डाल दिया है, वो क्या कर सकता है, उसके बारे में बात किया जाएगा। टाइम आपका सेंटर पे कब स्टार्ट होगा, मतलब कितना बजे आपको एंट्री मिलने लगेगा, ठीक है, उसके बारे में बात करेंगे। जैसे आप अपना घर से जाएंगे तो बहुत बच्चों के मन में डाउट होगा, सर हम अपना सामान और बैग कहाँ रखेंगे, तो उसके बारे में बात करेंगे, ठीक है। तो देखिए सात परसेंट बच्चों ने जो आधार कार्ड नहीं लगाया है तो उनके लिए ये रहेगा कि वो अपना जो है ई आधार निकलवा सकते हैं। उसके बाद अगर उन्होंने जनरेट कर लिया है तो, या उसके साथ में आप कोई आईडी कार्ड जैसे पासपोर्ट हो गया आपका, ठीक है, फिर ड्राइविंग लाइसेंस हो गया, फिर आपका वोटर आईडी कार्ड, तो इन, लेकिन अगर आप इन तीनों मतलब इसके अलावा जो डॉक्यूमेंट ले जा रहे हैं, ठीक है, अगर वो डॉक्यूमेंट ले जा रहे हैं और तो आपका क्या होना चाहिए, डेट ऑफ बर्थ जैसी चीजें हो गई, फिर आपका फेस फेस मिलना चाहिए। अब उन्होंने बताया यहाँ पे दो कंडीशन हो सकता है। एक तो जो आपका डिटेल दिया गया है, मान लीजिए आधार कार्ड में या किसी आईडी कार्ड में आपका डिटेल दिया गया है और आपका फोटो है, बाय द वे आपका फोटो नहीं मिलता है, क्या होता है, फोटो नहीं मिलता है और डिटेल मैच हो जाता है, तो आपका क्या किया जाएगा, ई मतलब ई के वाई सी किया जाएगा। क्या किया जाएगा, ई के वाई सी किया जाएगा और फिर आपका ई के वाई सी में मिलान किया जाएगा, ठीक है। अगर सभी चीजें आपका फिट पाई जाती हैं, ठीक है। अगर मान लो आपका ना डिटेल मिलता है ना फोटो मिलता है, तो आपको जांच भी किया जाएगा, मौका दिया जाएगा एग्जाम देने का, लेकिन आपसे एक, जैसे आपका फोटो या डिटेल में कोई दिक्कत है तो आपसे एक फॉर्म फिलअप कराया जाएगा। क्या किया जाएगा? एक फॉर्म फिलअप कराया जाएगा, ठीक है। आपको फॉर्म फिलअप होने के बाद ही एग्जाम में बैठने दिया जाएगा। अगर आपके डाटा में कोई गलती है, मतलब ई वेरीफाई भी नहीं हो पा रहा है, तब ई वेरीफाई हो गया तब तो कोई दिक्कत नहीं, लेकिन अगर आपका ई वेरीफाई भी नहीं हो रहा है तब ये सब प्रोसेस से आपको गुजरना पड़ेगा। तो सभी लोग प्रयास करिएगा, क्या समय का विशेष ख्याल रखिएगा, क्योंकि उन्होंने सख्त निर्देश दिया है कि गेट बंद होने के बाद किसी भी एक बच्चे को फिर परमिशन नहीं दिया जाएगा और खुद मैं भी परमिशन नहीं दूंगा। मतलब इतना बड़े लेवल का अधिकारी जब ये बात बोल रहे हैं कि मैं भी परमिशन नहीं दूंगा क्योंकि मॉनिटरिंग होगी, ठीक है, लखनऊ लेवल तक की। और बता दूं बहुत अच्छा प्रबंध किया जा रहा है एग्जाम का। तो इस बारे में आपको बता दूं, टाइम का विशेष ख्याल रखिएगा, जो भी आपका प्रवेश का समय है और जो भी आपका गेट बंद होने का समय है। तो ये भर्ती बार बार नहीं आने वाली है, आप समय से पहुंचने का प्रयास करिएगा। अब आप सामान क्या क्या ले जा सकते हैं, तो आप यही करिएगा, आपको घड़ी, मोबाइल ये सब चीज़ तो अलाउड नहीं है, लेकिन आप मोबाइल, बैग ये सब सामान तो लेके जाएंगे ही जहां तक जा रहे हैं। तो अगर आप लेके जा भी रहे हैं तो कोई दिक्कत नहीं, आपका जैसे ही प्रवेश हो जाएगा, जैसे मान लो आप कॉलेज के गेट में आ गए, कॉलेज का ये गेट है, मान लीजिए आपने कॉलेज के गेट में एंट्री लिया, यहाँ पे कॉलेज का जो स्कूल का बिल्डिंग है, क्या है, स्कूल का बिल्डिंग, तो यहाँ पे बाहर में कहीं एक रूम बनाया जाएगा जहाँ पे आप अपना सामान रखेंगे, फिर यहाँ पे आपका फ्रिस्किंग होगा और फिर इसके अंदर आप जाएंगे, अपने अपने क्लास में बैठेंगे। और इस बार इतना सख्त किया गया है, बता दें फ्रेंड्स, इसके अंदर में मतलब इस इस लाइन के बाद जहां से लोगों की फ्रिस्किंग हो जाएगी, सामान रख देंगे, किसी भी व्यक्ति को मोबाइल अलाउड नहीं है, चाहे कोई भी व्यक्ति हो, ठीक है। आप इतना समझ लीजिए पाबंदी है, किसी भी व्यक्ति को आपके क्लासरूम के अंदर जो इन्विजिलेटर रहेंगे या कोई भी रहेगा, एनी वन, किसी भी व्यक्ति को मोबाइल अलाउड नहीं रहेगा या कोई भी ऐसा चीज, ना ब्लूटूथ वॉच वो पहन सकते हैं, ना वो वॉच भी उनको नहीं इस बार वो किया गया है, ठीक है। तो यही था इसमें आ, मतलब आईडी कार्ड के संबंध में बच्चों को बहुत डाउट हो रहा था, मेरे से प्रश्न पूछ रहे थे, तो वो चीज़ तो उन्होंने बता ही दिया कि अगर मान लो फोटो भी नहीं मिलता है और डिटेल भी नहीं मिलता है तो फिर थोड़ा संदिग्ध की नज़र से जांच तो होगा। दोनों अगर नहीं मिलते हैं, मान लो एक नहीं मिलता है कोई, तब तो आपको ई वेरीफाई मतलब ई केवाईसी करके जाने दिया जाएगा। अगर सब कोई भी चीज़ें नहीं मिलती है तो आप भी समझ सकते हैं।
तो यही सब था। बाकी भर्ती जो है पूरी पारदर्शिता से कराने का प्रयास किया जा रहा है। बता दें, मतलब अब आपको बता दें, जैसे हर स्कूल पे क्या है आपके मतलब एक अधिकारी होंगे। अब ए स्कूल के अधिकारी जिले के अधिकारी के अंदर, जिले के अधिकारी जो होगा बोर्ड के अधिकारी के अंतर्गत, बोर्ड अब समझ लीजिए सीएम के, सीएम सर के अंदर। तो पारदर्शिता पूरी रहेगी। फिर भी आपको कहीं लगता है कि पारदर्शिता में कमी है या कुछ भी है ऐसा कुछ, तो जो बोर्ड ने हेल्पलाइन नंबर दिया है आप उस पर कंप्लेन कर सकते हैं। सबसे विशेष ध्यान दीजिएगा टाइम का। अगर आपने लेट कर दिया तो पूरी जिंदगी कहीं ऐसा ना हो रोना पड़ जाए, फिर गेट के बाहर रो, रोते हुए मिले खड़े रहेंगे, लेकिन आपकी परेशानी कोई नहीं समझेगा। इस बात को जान लीजिएगा, क्योंकि आप लेट आ रहे हैं तो यानी आप केयरलेस हैं। लेट आने का मतलब क्या होता है, आप केयरलेस हैं। तो आप ये गलती मत करिएगा, टाइम से पहुंचिएगा, थोड़ा समय से पहले ही पहुंच जाइएगा जहां जहां आपका एग्जाम सेंटर होगा, ठीक है। बाकी हम लोगों को क्या गाइडलाइंस मिला वो आपको बताने वाली चीज नहीं है, ठीक है। जो आपके काम की चीज थी मैंने यहाँ पे आपको बताने का प्रयास किया। तो जय हिंद, जय भारत।